हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं Adnan Khan, welcome to my channel Smart Movies Walk. और आज हम रिव्यू करेंगे अमेजॉन प्राइम पर रिलीज हुई Shershaah, जो कि इंडियन आर्मी के ऊपर आधारित है। तो गाइस ये कहानी है 1999 की, जब आ, कुछ पाकिस्तानी सैनिक और कुछ पाकिस्तानी फोर्स जो है वो कारगिल के अंदर इंडिया के पोर्शन में आकर घुस गई थी और इंडिया के कुछ पार्ट को उन्होंने अपने कब्जे में ले लिया था। तो उसके बाद से एक जंग छिड़ गई जिसको हम कारगिल के नाम से जानते हैं। उस जंग में जो सबसे इम्पोर्टेंट रोल जिन्होंने प्ले किया था वो थे कैप्टन विक्रम बत्रा। उन्होंने किस तरह से उन पाकिस्तानी फोर्सेस को अपने ज़मीन से ढकेला और किस तरह से उन लोगों को भगाया वहाँ से, वही सारी कहानी इस मूवी में दिखाई गई है। तो गाइज 1999 की इस जंग को हम कारगिल के नाम से जानते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था कैप्टन विक्रम बत्रा ने। तो गाइस किस तरह से पाकिस्तानी आर्मी ने हमारी जगहों पर कब्जा किया था और किस तरह से विक्रम बत्रा की आर्मी ने, उनकी बटालियन ने किस तरह से इन लोगों को उस जगह से हटाया और ढकेला, ये सारी कहानी उसी के ऊपर आधारित है। लेकिन गाइस हर साल की तरह इंडिपेंडेंस डे के मौके पर काफ़ी ज़्यादा मूवीज़ आती हैं जो आज़ादी के ऊपर और इंडियन आर्मीज़ के ऊपर होती हैं। तो इस साल भी Shershaah के साथ रिलीज़ हुई भुज, जिसमें एक सुपरस्टार थे अजय देवगन। तो ऐसा लग रहा था ट्रेलर देखने के बाद कि भुज में कुछ ज़्यादा ही दम होगा और Shershaah उसके सामने नहीं टिक पाएगी। लेकिन गाइस अगर आपने Shershaah देख ली है तो आपकी पूरी की पूरी राय इस मूवी को देखकर चेंज होने वाली है, क्योंकि भुज इसके सामने ज़रा भी टिकती हुई नज़र नहीं आती। तो गाइज आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए स्टार्ट करते हैं रिव्यू और आपको बताते हैं Shershaah के बारे में। तो अगर गाइज आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे ये होगा कि हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे। तो गाइज ये कहानी है कैप्टन विक्रम बत्रा की, जो कि ऑलरेडी यूट्यूब पर अवेलेबल है। अगर आपने वो वीडियो देखी है तो आपको कहानी में ज़्यादा डिफरेंट तो दिखाई नहीं देगा, लेकिन कुछ एलिमेंट्स बदल कर इसका, इस मूवी में डाले गए हैं, जिससे मूवी और ज़्यादा इंटरेस्टिंग और एंटरटेनमेंट हो जाती है। बात कर लेते हैं गाइस डायरेक्शन की। तो इस मूवी का डायरेक्शन के लिए सिर्फ एक ही वर्ड मेरे मुंह से निकलता है, माइंड ब्लोइंग। डायरेक्शन ने हर चीज़ को बहुत ही परफेक्ट तरीके से आपके सामने रखा है। बात करते हैं सभी कैरेक्टर के परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर सिद्धार्थ मल्होत्रा अपना one of the best performance देते हुए नजर आते हैं। और दूसरी तरफ बात करें हमारी फिल्म की लीड एक्ट्रेस कियारा आडवाणी की, तो वो सरदारनी के रोल में बहुत ज़बरदस्त और उनकी एक्टिंग बहुत ज़बरदस्त है। दोनों की केमिस्ट्री भी, लव केमिस्ट्री भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती हुई नज़र आती है। अगर मेरी आ, मैं मुझे लगता है कि आगे बहुत सारे डायरेक्टर इनको कोई ना कोई लव स्टोरी के ऑफर देने वाले हैं और इनकी जो लव स्टोरी आएगी वो ईजिली हिट हो जाएगी, क्योंकि इनकी केमिस्ट्री अमेजिंग, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगी है। बात करें अदर सपोर्टिंग कास्ट की, तो बहुत सारे जो विक्रम बत्रा के साथ जो लोग फौज में थे उनके कैरेक्टर का परफॉर्मेंस भी बहुत ही ज़बरदस्त दिखाया गया है। सभी को बहुत ही अच्छा स्पेस टाइमिंग दी गई है। बात करें विक्रम बत्रा के फ्रेंड की, उनका भी रोल बहुत अच्छा है और उन्होंने भी अपने रोल को बखूबी निभाया है। बात करें उनकी फैमिली की, तो फैमिली को ज़्यादा स्पेस मिला नहीं है, लेकिन जिसको जितना रोल मिला है वो बहुत ही अच्छे तरीके से सबने अपना प्ले किया है। गाइस अगर इंडियन आर्मी पे बनी फिल्मों की बात करी जाए तो उसमें गाने ज़्यादा खास होते नहीं है, लेकिन ये फिल्म इस इस पॉइंट ऑफ व्यू में भी आगे निकलती है। इसमें जितने भी गाने हैं बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल और कन्विंसिंग गाने हैं जो हर जगह हर सिचुएशन पर सूट होते हैं। इस बात कर लेते हैं एक्शन की कि जितनी भी फिल्में बनाई जाती हैं वो किसी ना किसी डिपार्टमेंट में हल्की नज़र आती हैं, लेकिन इस मूवी के साथ ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप जब भी एक्शन सीन्स और फाइटिंग सीन्स देखेंगे तो बिल्कुल कंसंट्रेट के साथ देखेंगे, जिसको देखकर आपको मज़ा आ जाएगा। गाइस बात कर लेते हैं फाइनली क्रिटिक्स की कि क्रिटिक्स ने इस मूवी को क्या रेटिंग दी है और क्या कहा है इस मूवी के बारे में। तो गाइस क्रिटिक्स ने इस मूवी को बहुत ही ज़बरदस्त रेटिंग दी है, सभी क्रिटिक्स ने इस मूवी की तारीफ की है। अगर आप आईएमडीबी पे जाकर चेक करेंगे तो ये सिद्धार्थ मल्होत्रा की one of the highest rating movie है, जिसको आईएमडीबी पे रेटिंग दी गई है 8.8 स्टार की। दूसरी तरफ अगर बात करी जाए मेरी कि मुझे ये मूवी पर्सनली कैसी लगी, तो guys one of the best movie Indian army पे one of the best movie मुझे ये लगी। और इसको मैंने जिस टाइम स्टार्ट किया तो गाइस बिना नज़रें हटाए बिल्कुल कंसंट्रेट कर कर मैंने इस मूवी को देखा, जो कि बहुत ही अमेजिंग मूवी थी, जिसमें डायरेक्टर ने हर चीज़ दिखाई है। लव स्टोरी जो दिखाई है वो भी परफेक्ट तरीके से दिखाई है, गाइस आर्मी जो दिखाई है वो भी बहुत ही परफेक्ट, हर कैरेक्टर को बहुत ही अच्छी तरीके से उन्होंने दिखाया है। और गाइस जो कैरेक्टर प्ले किया है सिद्धार्थ मल्होत्रा ने बहुत ही ज़बरदस्त प्ले किया है। आमतौर पर ज़्यादातर मूवी बनती है जिसमें बड़े-बड़े डायलॉग्स होते हैं और बहुत ही ज़्यादा तारीफ और बुराइयां पाकिस्तान के बारे में और दूसरी चीज़ में दिखाई जाती हैं, लेकिन इस मूवी में बिल्कुल कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा दिखाया नहीं गया है। जो भी दिखाया गया है परफेक्ट दिखाया गया है और सिर्फ और सिर्फ फोकस किया गया है विक्रम बत्रा की कहानी में, कारगिल की जो उस वार में जो, जो भी कुछ हुआ था उस वार पे, वो सारी चीज़ बहुत ही अच्छे परफेक्ट तरीके से डायरेक्टर, डायरेक्टर ने आपको दिखाई है। तो गाइज इंडियन आर्मी पे आपको फिल्म देखना पसंद है तो भी आप इस मूवी को देख सकते हैं, और आपको वैसे मूवी देखना पसंद नहीं है आर्मी और फाइटिंग की तो भी ये मूवी आपको बिल्कुल भी डिसअपॉइंटमेंट नहीं करेगी। अगर मेरी बात करें तो मैं इस फिल्म को क्या रेटिंग देना चाहूँगा, मेरी रेटिंग रहेगी 10 आउट ऑफ 9 स्टार, क्योंकि हर एंगल से हर डिपार्टमेंट में ये मूवी परफेक्ट है। फाइनली गाइज अगर आपको मेरा रिव्यू जरा भी पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में नीचे लिखकर जरूर बताएं। अगर आपने ये मूवी देख ली है तो आपको ये मूवी कैसी लगी ये भी कमेंट सेक्शन में नीचे लिखकर जरूर बताएं। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। आप देख रहे थे स्मार्ट मूवीज वॉक चैनल, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।